हेलो एंड वेलकम एवरीवन जैसा कि आप सभी लोग को पता ही कि डेली के सीम ने डेली में काफी सारी चीजों को ओपन कर दिया है तो जिसमें हमारे आटो मोबिल सेक्टर भी आता है काफी सारे शोरूम्स ओपन हो गए हैं तो मैं सोच रहा हूँ आप लोगो के लिए मैं बज़े वीडियो में चैनल पे लाइब करूँगा तो उसके लिए आप लोगों को बैल आइकन आउन करना पड़ेगा और अगर इंस्ट्राग्राम पहाना चाते हो तो आपको डिस्क्रिप्चन में लिंक मिल जाएगा तो आज बात करूँगा आप लोगों से 10 निउ का पैट्रोल इंजन 2.0 लिटर टर्बोचार्ड डीजल इंजन काफी बड़े इंजन होने वाले सिक्सी स्पीट की मैनूल प्लस सेवनी स्पीड की डी सीटी ट्रांस्मिशन के साथ आपको कार देखने के लिए मिलेगी थोड़े बहुत एक्स्टिरियर के इंदर चेंजिस हों तो यह काफी अमेजिंग कार हो सकती है एम जी की तरफ से क्योंकि जिस हिसाप से हेक्टर को पसंद कराएंगी के एक्सपेक्टेशन यह है कि हेक्टर फ्लस को भी उसी तरीका का प्यार देखने के लिए मिल चालिए इसकेंड ॥ा टलिए मिले मिलेगी तो चलिए आगए के बढ़ते लिष्ट में सेकंड कार की तरफ आप सभी लोगों को पता है कि रेनॉल्ड की तरफ से जो भी कार साते हैं वो थोड़ी सस्ती होती है कम प्राइज में अच्छे फीचर आप लोगों को मिल जाते हैं तो यह भी एक उसी टाइप की कार होने वाली जो कॉंपटीट क मिलेगा जो लगबग 100 भी पावर निकाल देगा चले यह वाले एंजिन ठीक ऐसे कोई ऐसी प्राब्लम वाली बात नहीं है दूसरे इसकार के अंदर आप लोगों को सारे देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे की इन्फोटेन्मेंट स्क्रीन एंडॉड डॉटो एपल कार सारी चीज़े देखने के लिए मिल जाएंगे बस यही दो तिन प्रॉब्लम है जो थोड़ी सी हो सकता है कि आप लोग जिस वाइस कार को डिसलाइक कर दें बागी लुक्स वाइस भी काफी कार बढ़िया है सब कुछ ठीक है कोई टैंशन है कर लेना तो आप लोग इस कार क कि तरफ किया सॉनेट तो किया ने अपनी सॉनेट को 2020 आटो एक्सपो के अंदर शोकेस कर रहा था और वहां पर उन्होंने दिखाया था कि हम एक सब 4 मीटर कॉंपैक्ट SUV के उपर काम कर रहे हैं जिसका सीधा सीधा राइवल रहने वाला है हमारी 5 जबरदस्त कार्स के साथ मगर उससे पहले मैं आपको इसके इंजिन स्पेसिफिकेशन बता देता हूं और इस कार के अंदर आपको क्या फीचर देखने के लिए मिलेंगे उस बारे में थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं तो सबसे पहले इस कार के अंदर आप लोगो किया तीन इंजिन ओफर करने वाले etesरेज़नरोब tractor इंजिन और लास्ट 1.5 लीटर फोड इनजिन अपनी के साबसे देख सकते हैं कि आपको किस इंजिन को purchase करना है किस वे इंटेस के साथ आप लोगो को जाना है बागी इस कार के अंदर अगर मैं फीचर्स के बारे हम बात करो तो इसमें आपको काफी अच्छ अच्छ फीचर मिल जाएंगे और पांच हेटरेस्ट भी आपको कार के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे और ये कार कॉंपटीट करेगी हमारे इंडिया के अंदर आने वाली काफी मशूर कार के साथ नेक्सोन, ब्रीजा, वैन्यू, इको स्पोर्ट और लास्ट अमारी एक्सवी थ्री डबलो जैसी कार के प्राइजिंग के अगर मैं एक बार यहां पर आप लोगों से बात कर लो तो इसकी प्राइजिंग लगबग आप लोगों की 6 लाग रुपे से लेकर 10-30 लाग रुपे तक रहनी चाहिए और उससे ज़्यादा प्राइजिंग इसकी नहीं जाएगी तो यह बहुत जबरदस प्रोड़क्ट हो सकता है हमारा टाटा की तरफ से जिसको इंडियान मुझे लगता है कि काफी ज़्यादा ही पसंद करने वाले है सेवन सीटर के अंदर यह के काफी बड़ीया कार है काफी बड़े इंजन के साथ आ रही है 2.2 लिटर का क्रायो टैक डीजल इंजन इसकार के अंदर मिलेगा सिक्स स्पीट की मैनुवल प्लस आटोमेटिक ट्रांसमिशन कार के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी आर 18 इंचिस तक के इसके अंदर आपको टायर देखने के लिए मिलेंगे और जिसमें की इस कार डिजाइन जो है अलोए का वो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आ रहा है हाला कि इस कार के अंदर आप लोगो संरूफ नहीं मिलेगी जिन लोगो संरूफ पसंद है तो उनको हैरियर की तरफ जाना पड़ेगा सेवन सिटिंग की अगर कार चाहिए संरूफ वाली तो फिर आपको हैक्टर प्लस का ही वेट करना पड़ेगा बस इस कार में एक संरूफ नहीं मिलने वाली है बाकि इस कार के अंदर आपको कोई भी फीचर की कमी नहीं है सारे आपको अपकी requirement के फीचर कार के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे कि friend में आपको LED प्रोजेक्टर, headlamp, 8-10 इंचिस तक confotainment screen, android auto, apple carplay, reverse parking camera, sensor, bluetooth, aux, navigation और steering mounted control, rear passengers के लिए AC event हो गए या फिर आप लोग के electronically, foldable, unfoldable, ORVM, intelligence, rear view, mirror भी आपको कार के अंदर देखने के लिए मिल जागा तो requirement के सारे फीचर ग्रविटास में आपको मिल जाएंगे, except sunroof आगे बढ़ते हैं लिस्ट में हमारी next car की तरफ MG Gloster, आप सभी लोगों को पता हुआ कि MG ने अपनी एक full size SUV को 2020 Auto Expo के अंदर showcase करा था और MG ने काफी दावे के साथ ये बात कही थी कि जो Toyota Fortuner और Ford Endeavor, Mahindra, Alturas, G4 जैसी कार है उनको ये बहुत ही जादा कड़ा मुकाबला पेश करने वाली है price भी हम इसका उनकार के मुकाबले में कम लेंगा और feature भी उनसे काफी जादा देने वाले है तो guys इस car के अंदर आप लोगो को काफी तगड़े features मिलने वाले है और ठीके साथ साथ इसकी जो pricing है पहले वो ही बता देता हूं कितनी है तो इस car के pricing लगबग आप लोगी 25 लाग रुपे से लेकर 30 लाग रुपे तक रहने वाली है और अगर features की बात करी जाए तो इस car के अंदर बहुत ज़्यादा ultimate feature आपको देखने के लिए मिलने वाले है अपने segment में इस car के अंदर सबसे बड़ा आपको infotainment screen देखने के लिए मिलेगा लगबग 8 से 9 इंचिस तक का इसका fully digital instrument console होने वाला है बहुत सारी steering mounted control देखने के लिए मिलेंगे front की दोनों seat air ventilated आपको देखने के लिए मिलने वाली है कार के अंदर three zone automatic climate control दिया जाएगा उसी के साथ 50 plus आप लोगो कार के अंदर connectivity के features देखने के लिए मिलने वाले है और कार के अंदर आप लोगो को multi connected bluetooth की facility भी देखने के लिए मिलेगी अप लोग एक ही बार में काफी सारे लोग अपने mobile phone से bluetooth कनेक्ट करके आप लेक कर सकते हैं कार के अंदर और एक second row की जो seat है उनको आप लोग अपने इस अपसी डिक्लाइन करके अपने comfort level को enhance भी कर सकते हैं तो आपको यह बात तो करेक्ट है कि एमजी की cluster के अंदर और जो इसके competitor है उसके मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा फीचर देखने के लिए मिलने वाले हैं और बागी front से या फिर side profile से कार के look भी काफी ज़्यादा अच्छ है लगबग 18 से 19 इंचिस तक के इसके अंदर आप लोगो को diamond cut alloy wheel मिलेंगे front में LED light, rear में LED light और कार के अंदर बहुत ही ज़्यादा जबरदस्ट फीचर भी होने वाले हैं लिष्ट की हमारी next car है TUV300+, आप सभी लोगो को पताएगी जो महिंदर की TUV300+, वो काफी बढ़िया कार है तो उसके अंदर महिंदर अपडेट दे रहा है जिससे आप लोगो 120 horsepower मिल जाएगी 295 Nm of torque तो ये भी काफी बढ़िया बात है आप लोगो 6-speed की manual transmission और automatic transmission का option भी मिलने वाला है जो की आपकी driving के लिए काफी बढ़िया रहने वाला है और tire size की बात कर जाएगा तो लगबग इस car के अंदर आप लोगो को R70 और 16 इंचिस तक के tire भी देखने के लिए मिलने वाले है और इसके design में भी काफी सारे आपको changes देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि इसके front bumper को redesign कर जाएगा प्रेंट का जो इसका plate है उसको भी change कर जाएगा और rear के design में भी काफी सारे आपको changes देखने के लिए मिलने वाले आज की list के हमारी काफी ज़्यादा popular SUV होने वाली है जो कि मेरी पहले choice रहती है अगर मेरे को 20 लाग रुपे में कोई car purchase करनी होती तो जिसका नाम है Nissan Terra तो यह अगर आप लोग देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी इसका price सुनके आप लोग शौक हो जाएगे कि इतने price में इतने advanced feature आपको Nissan कैसे offer कर सकता है इस car की जो pricing का लगबग 20 लाग रुपे रहने वाली है और 20 लाग रुपे के साथ साथ इसकी launch date जो schedule करी गई है वो है January 2021 बाकि अगर आप इसके जो pricing सुरेंगे engine specification सुरेंगे तो आप लोग हिल जाने वाले हैं जैसे कि इसके अंदर आपको 2.5 लिटर का diesel engine देखने के लिए मिल जाता है 6-speed की manual और 7-speed की automatic transmission के साथ कार के अंदर आप लोगो लेदर अपॉलिटरी देखने के लिए मिलने वाले तीनों ही रो में और most probably car के अंदर आपको जितने भी काम करने जैसे कि आपको seat folding करने है या फिर front की seats adjust करने है सारी चीज़े आप लोग electronically adjust कर सकते हैं तो सबसे बड़ा plus point मुझे इस car का यही लग रहा है कि आपको manually कुछ भी नहीं करना है सो बाकि अगर next चीज़ के बारे हम बात करने तो आपको आपके comfort convenience के लिए इस car के अंदर बहुत सारे features देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे कि 8 से 10 इंचिस तक का infotainment screen जो कि आपके सारे features को support करेगा जो कि android auto, apple car play, bluetooth, aux, navigation वगएरा सारी चीज़े और इस car के अंदर आप लोगो multiple bluetooth connection का feature भी देखने के लिए मिल जाएगा जिसमें होता यह है कि आप same time बे एक से ज़्यादा bluetooth को connect के अपने according song को play कर सकते हैं इसके IRVM के अंदर आपको एक बड़ा ही amazing feature देखने के लिए मिलने वाल है उसमें आप लोगो अपना camera access कर सकते है rear का camera मतलब जो rear में आपका camera लगा होता उसको आप access कर सकते है चलती कार के अंदर तो यह एक बहुत बड़े feature मिरको लगा safety security के लिए car के अंदर आप लोगो all disc brake, ABS, EBD, reverse parking sensor, front parking sensor और hill hold assist, tire pressure monitoring system जैसे सारे safety security के feature भी देखने के लिए मिलने वाले हैं आगे बढ़ते हैं इसके कुछ और इसकी अच्छी बातों की तरफ जैसे कि इसके अंदर आप लोगो काफी बड़े off-roading capabilities देखने के लिए मिल जाएंगी क्योंकि car के अंदर आप लोगों को 4x4 का feature तो मिले गाई, उसी के साथ car आपकी rear wheel drive रहने वाली है, जैसे कि अपनी महिंद्रा स्कॉर प्यो है तो बाकि चलो आगे बढ़ते हैं लिष्ट में अपनी next car की तरफ नेक्स्ट कार गाई हमारी VW की तरफ सारी है जीटा तो गाईज ये एक ethic आरती जो अपने segment में काफी मतलब अच्छा नहीं sale हो रही थी तो कुछ टाइम पहले इसको VW ने silently इंडिया में से इसको discontinue कर दिया था तो वह अब इसका एक पार फिट से इसका new variant को लेकर आने वाला इंडिया में launch करने वाला है और बहुत ही जबरदस्त feature के साथ इस कार को launch करा जाने वाला है प्राइजिंग की बात करी जाए तो लगबख 17 लाग रुपे इस कार का प्राइज रहने वाला है और वहीं अगर इसकी launch date की बात करूँ तो 2021 मई या जून तक इस कार को launch करने का schedule भी date करी गई है बाकि अगर एक बार इसके engine की तरफ नजर डालते फिर आपको इसके जबरदस्त feature बताऊंगा तो इसमें आपको एक ही engine मिलेगा जो थोड़ा सा मतलब disappointment लग रहा है अब बात आती है इसके features की सबसे पहले इसके जो front है उसमें आपको काफी बड़े size की grill दी गई है पहले से थोड़ी सी enhance करिए जिसे की front की look और भी ज़्यादा खतरनाक सी सामने निकल गया है बाकि interior में इसके 10.25 इंचिस तक का infotainment screen मिलेगा fully digital instrument console मिलेगा पांसो जस लीटर का boat space मिल जाएगा कम से कम 65 से 70 लीटर तक का fuel tank मिलने वाला है mileage तो इतनी अच्छी नहीं मिलेगी mileage आपको जाए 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 इस कार से 10 से 12 की mileage मिलने वाली है क्योंकि बाइट टर्बो चार्ट पैट्रोल इंचन है हेक्टर से थोड़ी थी छोटी होने वाली और प्राइज में भी उससे कम रहेगी लगबग इस कार की जो प्राइजिंग अप 15 लाग रुपे रहने वाली है और अगर launch duty की बात करी जाए तो इसको MG launch कर देगा 2021 के अंदर तो इस कार की जो length रहने वाली है जैसे की आप लोगो को इस कार के अंदर 2.0 लिटर का टर्बो चार्ज पैट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा जो 220 PS की पावर जनाइट करता है 350 Nm टॉर्क पे और दूसरे इस कार के अंदर आपको 1.4 लिटर का टर्बो चार्च पैट्रल इंजिन देखने के लिए मिलेगा जो कि आपको काफी बड़िया पावर देदेगा 170 पावर प्रेडूस कर देता है 250 न्यूटन मिटर टॉर्क पे तो दोने ही इंजिन काफी ज्यादा बड़ी है और आपको ट्रांसमिशन की बा आपको परदेखने के लिए मिलेगी और कार आपको एकर कुछ फीचर्स के बारे हम बात करूं तो इस कार के अंदर आपको 4x4 प्रेडलीटी भी देखने के लिए मिलेगी और आपकी दूसरे विरियंट में आपको फ्रेंड वील-द्रैब भी मिल जाएगी काफी बड़े सा कि कमांड को एक बार में सारी कमांड को सुनने वाला है तो इस कार के लिए excitement लोगों का मेरे सबसे काफी जादा होने वाला है सो लेट सी देखते हैं इसको 2020 में कब तक launch करा जाता है बढ़ते हैं आज की लिस्ट के हमारी next कार की तरफ से आने वाली एक MPV जिसका नाम में MG Maxis G10 यह कार सीधा सीधा कॉमपटीट करेगी कि किया कार नीवल को और मुझे लग रहा है यह उसकी मार्गेट को खा जाएगी क्योंकि इस कार के अंदर एमजी ने बहुत ही ultimate लेवल के आप लोगों को फीचर ऑफर करें उसी के साथ सबसे पहले इसके इंजन और लाउंच डेट की तरफ हम नजर डालेंगे तो गाइज इसकी जो लाउंच डेट चेडियूल करिए गई है वह है 2020 के अब पहले प्राइज भी बता देता है आप लोगो को इसकी प्रैजिंग लगबग 20 लाग रुपे रहने वाली है बात आती है अब इसके अंदर आपको कितने और क्या इंजन मिलने वाले है तो दो इंजन आपको इस कार के अंदर देखने के लिए मिलेंगे 1.9 लिटर का ड तो पावर और टॉर्क तो दोने इंजन की बहुत ही जादा जबरदस्त है सिक्सी स्पीट की मैनुल प्लस आटोमेटिक ट्रंसमिशन के साथ कार आफर करी जाने वाली है अब इसके अगर मैं फीचर की बात करो तो कार का जो डिजाइन है वो तो कोई बहुत जादा एट्रे स्क्रीन देखने के लिए मिलेगा जो की साइज में बहुत ही जादा बड़ा है तीन पार्ट में डिवाइड हुई वी इस कार के अंदर आप लोगो संरूफ देखने के लिए मिलेगी फ्रेंट के दो बंदों के लिए अलग जहां पर ट्राइवर को ड्राइवर रहता है बी इस वीडियो को शेयर भी करते हैं और सब्सक्राइब करके पहले अउन कर लो क्योंकि वरना कर डीटेल वाक राउंड वीडियो में आप लोगो के लिए बहुत ही जल्दी लेकर आने वाला हूं तब तक के लिए बाई बाई